अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, प्रीवियस लेक्चर में हम डिस्कस किया था कि एनिमल्स की कैटेगरीज अगर हम देखें टिश्यूज़ की तो उसमें फोर मेन कैटेगरीज है। सबसे पहले हमने डिस्कस किया था एपिथेलियल टिश्यूज़ को एपिथेलियल टिश्यूज़ को उसके बाद है कनेक्टिव टिश्यू। जैसे कि नाम से ही जाहिर है कनेक्टिव टिश्यू, कनेक्टिव का मतलब ये बॉडी के अंदर कनेक्टिंग फंक्शन परफॉर्म करेंगे, कनेक्शन का काम करेंगे। इसके अलावा ये दूसरे टिश्यूज़ को सपोर्ट भी करेंगे और बाइंड भी करेंगे। एपिथेलियल टिश्यू के बरक्स अगर हम देखें, सिंपली अगर ये देखें कार्टिलेज, तो यहाँ पे देखें सेल्स जो हैं ये क्या होंगे, स्कैटर्ड। इसके अंदर जो सेल्स होंगे एपिथेलियल की निस्बत स्कैटर्ड हुए होंगे। मिसाल के तौर पर कार्टिलेज, बोन, ब्लड और एडिपोज टिश्यू। या कार्टिलेज का यहाँ पे स्ट्रक्चर देखें, ये सेल्स ये देखें टाइटली बाउंड नहीं है बल्कि स्कैटर्ड हैं। इसके अंदर जो इनका मैट्रिक्स होगा वो क्या होगा, रबड़ी होगा, इलास्टिक होगा, रबड़ की तरह। लोकेशन अगर हम यहाँ पे देखें किस किस हिस्से में मौजूद होती है कार्टिलेज, तो ये मौजूद होती है एंड्स ऑफ बोन, बोन्स के किनारों पर, एक्सटर्नल ईयर पर, नोज पे। नोज़ को देखें आप यहाँ से टच करके देखें आप नोज़ को, ये इसके अंदर इलास्टिसिटी आपको नज़र आएगी। इसके अलावा ट्रेकिया, सांस की नाली में ये मौजूद होती है, जहाँ पे ये कनेक्शन का काम करती हैं। नेक्स्ट है बोन। तो हमारी बॉडी के अंदर बेशुमार बोन्स हैं, जैसे अडल्ट की बात करें टू ज़ीरो सिक्स बोन्स हैं। यहाँ पे देखिए बोन के सेल्स भी स्कैटर्ड है, ये इनके दरमियान में सेल्स हैं, बोन सेल्स। साइड पे जो जगह है ये क्या है, मैट्रिक्स है। अब यहाँ पे लिखा है हार्ड मैट्रिक्स। हार्ड मैट्रिक्स क्यों होता है, क्योंकि इसके अंदर कैल्शियम की डेपोजिशन होती है, जिस वजह से इसका जो मैट्रिक्स है वो हार्ड होता है, जिस वजह हमारी बोन जो है वो क्या होती हैं, स्ट्रॉन्ग होती हैं। ब्लड सेल्स, डिफरेंट सेल्स आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, देखें। अब आपने देखा होगा ब्लड के अंदर रेड ब्लड सेल्स भी होते हैं, वाइट ब्लड सेल्स भी होते हैं, प्लेटलेट्स भी होते हैं, डिफरेंट काम परफॉर्म करने के लिए। जिस लिक्विड में ये सेल्स मौजूद होते हैं उस लिक्विड या फ्लूइड को हम क्या बोलते हैं, प्लाज्मा।
पूरी बॉडी के अंदर हमारी बॉडी जो है उसके पूरी बॉडी में डिफरेंट ऑर्गन्स तक अगर ब्लड सर्कुलेट कर रहा है तो इसका वहाँ पे काम बेसिकली क्या होगा, ब्लड को एक तो सर्कुलेट करना, दूसरा ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करना। इसमें मौजूद जो रेड ब्लड सेल है उनका काम बेसिकली क्या है, ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करना। वाइट ब्लड सेल का काम क्या होता है, एंटीजन प्रोड्यूस करना, जितने भी जर्म्स हमारी बॉडी के अंदर आते हैं उनको ख़त्म करना। तो इस तरह से ब्लड जो है ये भी एक कनेक्टिव टिश्यू है। नेक्स्ट है एडिपोज टिश्यू। यहाँ पे देखिए डायग्राम में, यहाँ पे इसके सेल्स स्कैटर्ड हैं, हर सेल के अंदर न्यूक्लियस है। यहाँ पे सेल्स के अंदर जो फैट्स के ड्रॉपलेट्स हैं वो स्टोर होते हैं। यही वजह है कि मोस्टली जो लोग मोटे होते हैं, एक वजह यह भी है कि उनके एडिपोज टिश्यू में जो है फैट डिपॉजिट हो जाते हैं। यहाँ पे एडिपोज टिश्यू की अगर हम लोकेशन देखें तो हमें ये नज़र आएंगे किडनीज पे। लोकेशन कहाँ पे होगी इनकी? किडनीज, अंडर स्किन, स्किन के नीचे, एब्डोमेन, पेट वाले हिस्से में। अब जिस हिस्से में भी ये मौजूद होंगे इनका काम वहाँ पे क्या होगा, फंक्शन। एडिपोज टिश्यू जो है जिस हिस्से में भी मौजूद होंगे यहाँ पे ये प्रोवाइड करेंगे एनर्जी। क्या प्रोवाइड करेंगे? एनर्जी। एनर्जी के साथ साथ ये ऑर्गन को भी क्या करेंगे, सपोर्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखें इस तरह से कनेक्टिव टिश्यू हमारी बॉडी के अंदर जो है डिफरेंट काम परफॉर्म करते हैं। नेक्स्ट है connective nervous tissue. Nervous tissue हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। हमारी बॉडी के अंदर क्या काम करते हैं, कोऑर्डिनेशन का। ये ऐसा कम्युनिकेशन सिस्टम बनाते हैं। ये कम्युनिकेशन सिस्टम क्या करेगा, ट्रांसमिट करेगा इंफॉर्मेशन को। अब इंफॉर्मेशन कैसे ट्रांसमिट होगी, डायग्राम में देखें। लेंथ यहाँ पे देखें एलोंगेटेड है। जो इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट होगी वो होगी नर्व इम्पल्स की फॉर्म में। यहाँ पे देखिए हमारी बॉडी के अंदर जो पैगाम जाता है वो किस फॉर्म में जाता है, नर्व इम्पल्स की फॉर्म में।
जहाँ कहीं पे भी नर्वस टिश्यू होंगे ये हमारी बॉडी के अंदर इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट करेंगे नर्व इम्पल्स की फॉर्म। इंफॉर्मेशन जो नर्व इम्पल्स क्या है, ये हमारी बॉडी के अंदर पैगाम है जो एक हिस्से से दूसरे हिस्से में जाता है, जिसके ज़रिए कोऑर्डिनेशन पैदा होती है। कंपोजिशन अगर हम देखें तो ये किससे बने होते हैं? ये बने होते हैं नर्व्स और न्यूरॉन्स। किससे मिलके बने होते हैं? या तो नर्व या नर्व सेल या न्यूरॉन सेल से। लोकेशन, ये हमारे ब्रेन में भी मौजूद हैं, स्पाइनल कॉर्ड में भी, नर्व्स में भी। जहाँ जहाँ पे ये मौजूद होंगे इनका काम क्या होगा? कोऑर्डिनेशन। और कोऑर्डिनेशन जो है, जो पैगाम जाएगा हमारी बॉडी के अंदर एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक, वो किस फॉर्म में जाएगा? नर्व इम्पल्स की फॉर्म में। यहाँ पे देखिए इसकी लेंथ के साथ साथ नर्व इम्पल्स मूव करेगी। इस तरह एक सेल से दूसरे सेल में नर्व इम्पल्स की फॉर्म में पैगाम हमारी बॉडी के अंदर जाएगा और कोऑर्डिनेशन पैदा होगी। दोनों कनेक्टिव टिश्यू और नर्व टिश्यू दोनों आपने याद भी करने हैं और अच्छी तरह से लिखने भी हैं डायग्राम के साथ। अल्लाह हाफिज़।